पैराग्लाइडिंग, स्काई डाइविंग की तरह वाटर राफ्टिंग भी एक साहसिक खेल है जो आजकल बहुत लोकप्रिय होता जा रहा है। इस खेल में आप मज़े करने के साथ साहसी भी बनते हैं। बता दें कि वाटर राफ्टिंग में एक नाव की मदद से नदियों की लहरों के साथ आगे बढ़ना होता है। वाटर या रिवर राफ्टिंग करने वाले लोगों को नदी की तेज़ लहरों के साथ आगे बढ़ना होता है और इसमें जीतने की खुशी का अनुभव बहुत खास होता है, जिसको हम शब्दों में नहीं बता सकते। जब राफ्टिंग करने वाला पानी के वेग के साथ आगे बढ़ता है तो वो कुछ पल के लिए सब कुछ भूल जाता है। इस खेल में राफ्टिंग करने वाले पर्यटकों या सैलानी को रबर की नाव का इस्तेमाल करना होता है और जिसमें एक खास तरह का सूट पहना जाता है। इस सूट में हवा में भरे हुए फ्लोट लगे होते हैं, जिसकी वजह से कोई भी पानी में गिरने के बाद अपने आप तैर सकता है। अगर रिवर राफ्टिंग की बात की जाए कि कैसे की जाती है, तो रिवर राफ्टिंग में जो नाव इस्तेमाल की जाती है उसमें लगभग 7 से 8 लोग सफ़र कर सकते हैं। इस नाव में एक टूरिस्ट गाइड भी होता है जो आपको राफ्टिंग के बारे में बताता रहता है। रिवर राफ्टिंग के लिए ज़्यादा तेज़ बहाव वाली लेकिन कम गहराई वाली नदी का चुनाव किया जाता है। यह साहसिक खेल आप हर नदी में नहीं कर सकते। अगर किसी नदी में रोकने वाली नुकीली चट्टानें होती हैं तो उन्हें तोड़कर राफ्टिंग को सुरक्षित बनाया जाता है। बता दें कि इस खेल को आप बहाव की दिशा में ही कर सकते हैं। अगर रिवर राफ्टिंग की 5 महत्वपूर्ण स्पॉट की बात की जाए तो ऋषिकेश उत्तराखंड में गंगा नदी पर रिवर राफ्टिंग सबसे बेहतर मानी जाती है। उसके बाद सिक्किम व दार्जिलिंग में TISTAA NADI पर, जबकि कुर्ग में बारापोल नदी पर और चौथे नंबर पर लद्दाख में SINDU NADI पर, जबकि पाँचवें पर उत्तराखंड में ही अलकनंदा नदी पर।